Hey, good morning everyone, this is Puneet here. Polity के एक और टॉपिक को आज मैं डिस्कस करूंगा और वो टॉपिक है GOVERNMENT। जो हमारा सेंट्रल GOVERNMENT, रनिंग GOVERNMENT होते हैं ना, वो कितने तरह के हो सकते हैं। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि जो आज हमारे देश में रनिंग GOVERNMENT है उसका नाम क्या है, तो आप बोलेंगे sir NDA, national democratic alliance, जिसमें सर बीजेपी मेन है और बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टी ने मिल करके नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस बनाया है और वही हमारे देश में आज क्या कर रही है, गवर्न कर रही है। तो आपको पता होना चाहिए कि एनडीए का फॉर्मेशन 1998 में हुआ था। एनडीए 15 से ऊपर पार्टी ने मिल करके एक अलायंस बनाया था, उसी को हम लोग नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस बोलते हैं। ये सभी पार्टी वो पार्टी थी जो कांग्रेस को अपोज करते थे, एंटी कांग्रेस ग्रुप था ये, ठीक है। आज वही पार्टी हमारे देश को रन कर रही है, एनडीए। आपको पता होना चाहिए 329 सीट लोकसभा में इनका अभी प्रेजेंटली है, तो ये पार्टी GOVERNMENT। लेकिन मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछूं कि सर ये जो एनडीए GOVERNMENT है ये किस तरह का GOVERNMENT, मतलब क्या इसे हम NATIONAL GOVERNMENT बोल सकते हैं क्या, क्या इसे हम MINORITY GOVERNMENT बोल सकते हैं क्या? तो आज इसी टॉपिक में मैं डिस्कस करूंगा ये क्या होते हैं caretaker government, caretaker government क्या होते हैं, ये कब बनते हैं, ये INTERIM GOVERNMENT भी आप POLITY में कभी सुने होंगे कि INTERIM GOVERNMENT क्या होते हैं, MINORITY GOVERNMENT क्या होते हैं, ये सब टॉपिक पे आज मैं डिस्कस करूंगा। लेकिन इस ये जानने से पहले आपको पता होना चाहिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या होता है। आपको पता होना चाहिए कि लोकसभा में हम लोग जो जो रिप्रेजेंटेटिव को चुन करके भेजते हैं, जब प्राइम मिनिस्टर का चुनाव होता है ना, हम लोग क्या करते हैं, अपने एरिया से, अपने एरिया से जितने भी होते हैं एमपी, उसको हम लोग क्या करते हैं, वोट देते हैं और उसको भेजते हैं कहाँ पे, लोकसभा में भेजते हैं। तो इस तरह से लोकसभा में टोटल कितना, जितना सीट है लोकसभा में, मतलब 543 जो सीट है, फाइव, सॉरी, 543 सीट जो है उसमें जा कर के सब बैठते हैं एमपी। लेकिन आपको पता होना चाहिए उसमें से कुछ जो होते हैं वो रनिंग GOVERNMENT के एमपी होते हैं और कुछ जो होते हैं एमपी अपोजिशन के होते हैं। लेकिन जो रनिंग GOVERNMENT के एमपी होते हैं, क्या वो सभी के सभी एमपी मंत्री बनते हैं क्या? मैंने अभी बताया आपको कि 329 एमपी है रनिंग GOVERNMENT एनडीए का, तो क्या वो 329 का 329 मंत्री है क्या? मंत्री मतलब मिनिस्टर है क्या? क्या उनको कोई मिनिस्ट्री का पोर्टफोलियो मिला है क्या? तो आप कहेंगे नहीं सर, मंत्री तो बहुत कम ही लोग बनते हैं। तो यस, श्योरली आपको पता होना चाहिए कुछ ही लोग मंत्री बनते हैं, लेकिन उस कुछ लोग भी जो मंत्री बनते हैं ना, वो मंत्री भी तीन तरह के होते हैं। एक मंत्री का नाम होता है कैबिनेट मिनिस्ट्री, एक दूसरे मंत्री का नाम होता है मिनिस्टर ऑफ स्टेट, और एक तीसरे मंत्री का नाम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं डिप्टी मिनिस्टर। ठीक है, ये तीन तरह के मिनिस्ट्री को मैंने सजाया है। जो सबसे ज़्यादा पावरफुल है उसका नाम है कैबिनेट मिनिस्ट्री, जो सेकेंड मोस्ट पावरफुल है उसको हम लोग बोलते हैं मिनिस्टर ऑफ स्टेट। उसको एक पूरे डिपार्टमेंट नहीं दिया जाता है मिनिस्टर ऑफ स्टेट को।
एक पूरा डिपार्टमेंट, एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं कि अगर होम मिनिस्ट्री है तो होम मिनिस्ट्री का पूरे का पूरा प्रभार जो दिया जाएगा ना वो एक कैबिनेट मिनिस्टर को दिया जाएगा, मिनिस्टर ऑफ स्टेट को नहीं दिया जाएगा। मिनिस्टर ऑफ स्टेट को जब प्राइम मिनिस्टर बहुत ज़्यादा उस पर कॉन्फिडेंस रहता है ना, तभी किसी किसी मिनिस्टर ऑफ स्टेट को पूरे एक मिनिस्ट्री दिया जाता है। समझ में आ रहा है आपको कि देखो क्या होता है ना कि हम लोग जो चुन करके एमपी को लोकसभा में बिठाते हैं ना, उस लोकसभा में जो रनिंग GOVERNMENT का एमपी होते हैं ना, उसमें से कुछ एमपी को मंत्री बनाते हैं और उस मंत्री में भी तीन तरह के मंत्री बनाते हैं। जो सबसे ज़्यादा पावरफुल होंगे वो होंगे कैबिनेट मंत्री, जिसको कैबिनेट मिनिस्ट्री बोलते हैं हम लोग, कैबिनेट मिनिस्टर बोलते हैं। जो सेकेंड मोस्ट पावरफुल होंगे ना उसे हम लोग बोलेंगे मिनिस्टर ऑफ स्टेट, और जो थर्ड जो होंगे ना वो होंगे डिप्टी मिनिस्टर, ठीक है, डिप्टी मिनिस्टर। तो ये आपको पता होना चाहिए। और आगे सर ये सब क्यों बता रहे हैं आप? देखो सिंपल सा लॉजिक है, आपको पता होना चाहिए कि यही जितने भी मंत्री है ना यही रिस्पॉन्सिबल है लोकसभा के लिए। आप कहोगे sir what do you mean by the responsible? देखो ये मतलब ये हुआ ना कि जो अभी मैंने तीनों मंत्री का नाम बताया, ये तीनों मिलकर ने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनाया, ये तीनों ने मिलकर के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनाया, और council of minister is responsible for Lok Sabha. अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में झगड़ा हो जाए या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में टूट जाए, ठीक है, या फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को जो हेड कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर, वो प्राइम मिनिस्टर का डेथ हो जाए, कुछ भी हो जाएगा ना तो लोकसभा गिर जाएगा, लोकसभा डिजॉल्व हो जाएगा। लोकसभा डिजॉल्व हो जाएगा मतलब फिर से फ्रेश इलेक्शन करना पड़ेगा, फिर से प्राइम मिनिस्टर का चुनाव करना। समझ रहे? कहा जाता है कि council of minister is responsible for Lok Sabha. इसका यही सिंपल सा मतलब हुआ कि अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ब्रेक हो गया, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में डिस्प्यूट हो गया, अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को जो हेड कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर उनका डेथ हो गया या उन्होंने रिजाइन कर दिया, तो इस सब में केस में क्या होता है, एक सरकार गिर जाती है और फिर से नया इलेक्शन करके फिर से नया प्राइम मिनिस्टर का चुनाव। ये सब मैंने आपको इसीलिए बताया क्योंकि मुझे बताना था CARE TAKER GOVERNMENT. आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि ये केयर टेकर है। केयर टेकर करने का मतलब ये केवल एक ऐसा GOVERNMENT नहीं है जो हमने चूज करके भेजा है, एक ऐसा GOVERNMENT है जो थोड़ा दिन के लिए देखभाल करने के लिए आया है मेरे पास, ठीक है। तो सबसे पहला जो GOVERNMENT है ना उसका नाम है CARE TAKER GOVERNMENT, ठीक है। तो ये एक टेम्पोररी GOVERNMENT होते हैं, ठीक है। लिखा हुआ है कि it is a temporary government. ये पावर में तभी आते हैं, ये CARE TAKER GOVERNMENT हमारे देश में तभी बनेंगे जब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है ना वो क्या करेगा, लूज करेगा अपना कॉन्फिडेंस इन लोकसभा। अब रहा sir council of minister lose करेगा अपना कॉन्फिडेंस लोकसभा में, ये कैसे होता है? जैसे एग्जांपल के लिए मैं बताता हूँ आपको कि कोई बिल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने पेश किया लोकसभा में और वो बिल गिर गया, अब वो रहा कि सर वो बिल जो है पास नहीं हो पाया, तो कैसे पास नहीं हो पाया? आप जानते हैं ना, किसी बिल को पास होने के लिए मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया कि मेजोरिटी होता है, एक सिंपल मेजोरिटी होता है, एक स्पेशल मेजोरिटी होता है। अगर लोकसभा में उसको मेजोरिटी नहीं मिला, इससे क्या पता चलता है कि सरकार के पास क्या है, पावर ही नहीं है, सरकार के पास कॉन्फिडेंस ही नहीं है, मतलब सरकार के पास 50% जो है उसका सपोर्टर ही नहीं है। और अगर किसी GOVERNMENT के पास 50% सपोर्टर नहीं है, 50% एमपी नहीं है, तो इसका मतलब सरकार गलत चल रहा है, क्योंकि उसके पास तो है ही नहीं एमपी। मतलब एक सरकार GOVERNMENT में तभी रह सकती है ना जब उसके पास जो है मोर देन 50% ऑफ द एमपी उसको सपोर्ट कर रहा। अगर कोई बिल मानो कि लोकसभा में पास नहीं हुआ, इसका डायरेक्ट मीनिंग होता है कि लोकसभा डिजॉल्व होने वाला है, क्योंकि सरकार जो है रनिंग GOVERNMENT उसके पास मेजोरिटी रहा ही नहीं, उसके पास लोकसभा का कॉन्फिडेंस रहा ही नहीं। आया कुछ समझ में आपको? देखो CARE TAKER GOVERNMENT तभी आते हैं जब लोकसभा जो होते हैं ना डिजॉल्व कर जाते हैं। लोकसभा कैसे कैसे डिजॉल्व कर सकते हैं? तो मैंने सबसे पहला बताया कि देखो अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है ना उसके जो हेड होते हैं ना प्राइम मिनिस्टर, अगर वो रिजाइन दे दे, तो अगर उसके हेड भी रिजाइन देते हैं ना, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड रिजाइन अगर दे देंगे ना, तो पूरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भंग हो जाएगा। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर अगर भंग हो गया या टूट गया तो दैट मीन्स लोकसभा डिजॉल्व हो जाएगा। या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के जो हेड प्राइम मिनिस्टर है ना उनका डेथ हो जाता है, अगर वो डेथ कर जाएंगे ना तो लोकसभा डिजॉल्व हो जाएगा। और तीसरा मैंने बताया कि अगर कोई बिल पास नहीं हो रहा है लोकसभा में, इससे भी पता चलता है कि जो सब रूलिंग, रूलिंग GOVERNMENT है, रनिंग GOVERNMENT है, उसके पास 50% क्या है, सपोर्टर नहीं है, 50% एमपी नहीं है। तो इस केस में भी क्या होता है, लोकसभा डिजॉल्व हो जाते हैं। और जब लोकसभा डिजॉल्व हो जाएंगे तब क्या करेंगे, सरकार एक CARETAKER, मतलब प्रेसिडेंट के पास ये पावर होता है कि वो कुछ दिन के लिए एक CARETAKER GOVERNMENT को लाएंगे। ये प्रेसिडेंट के पास पावर होता है, ठीक है, कि वो CARETAKER GOVERNMENT को लाते हैं। अब वो कि सर ये CARETAKER लाने की क्या ज़रूरत है, इलेक्शन करवा दो ना। आप सिंपल सा सोचिए कि मतलब सरकार गिर गई है, अगर इस बीच में कुछ हो जाए हमारे देश में, मानो कि कुछ ऐसा सिचुएशन हो जाए, तो इसको कौन सॉल्व करेगा? आपके पास तो सरकार है ही नहीं देश को चलाने के लिए। आप समझ गए होंगे कि यस सर, मतलब एक CARETAKER GOVERNMENT की ज़रूरत पड़ेगी मुझे, क्योंकि मानो इसी बीच में चाइना के साथ युद्ध हो गया, इसी बीच में मानो कि देश में बहुत बड़ा बड़ा प्रॉब्लम समा गया, तो उसको सॉल्व कौन करेगा? इसके लिए GOVERNMENT का होना जरूरी है हमारे देश। इसीलिए प्रेसिडेंट क्या करते हैं कि प्रेसिडेंट देखते हैं कि जो पॉपुलर पार्टी हो, जिसके पास ज़्यादा सपोर्टर भी हो, संभावना हो कि वो GOVERNMENT बना सकते हैं, तो उसको वो क्या करते हैं, इन्वाइट करते हैं उस पार्टी को और कहते हैं कि आप कुछ दिन के लिए CARETAKER GOVERNMENT बन जाइए, ठीक है। लेकिन देखो ये तो एक रीजन रहा, लेकिन और भी रीजन है CARETAKER GOVERNMENT होने का।
एक जो सबसे मेन रीजन है ना वो बोला जाता है आर्टिकल 74। ठीक है, देखो यहाँ लिखा हुआ है कि आर्टिकल 74 के बारे में लिखा गया है कि आर्टिकल 74 क्या बोलता है। आर्टिकल 74 बोलता है कि जो हमारे प्रेसिडेंट होंगे ना उसको हमेशा एक आद-, एक मतलब हमेशा एक मिनिस्टर का ग्रुप जो होगा ना उनको एडवाइस करने के लिए, ऐड करने के लिए रहेगा। इसका क्या मतलब हुआ, तो देखो हमारा जो सिम-, आप प्रेसिडेंट होता है ना, उस प्रेसिडेंट्स को हमेशा बताने के लिए, उनको समझाने के लिए, उनको एड एंड एडवाइस करने के लिए एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनाया गया है। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बारे में मैंने बताया ना, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का एक काम ये भी है कि aid and advise the president. तो यही हमारा आर्टिकल 74 बोलता है कि आर्टिकल 74 हम लोग को ये बताता है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है ना वो प्रेसिडेंट को हमेशा एड एंड एडवाइस करेगा। एड एंड एडवाइस का मतलब समझे ना कि प्रेसिडेंट को हमेशा एडवाइस देगा कि सर ये बिल जो है इम्पोर्टेंट है, इस पर आप साइन कर दीजिए। ऐड करेगा, हेल्प करेगा, असिस्टेंट करेगा, मतलब क्या कि प्रेसिडेंट पूछेगा कि देश में क्या चल रहा है तो उसका जवाब भी देगा कौन, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ऑलवेज मतलब जरूरी होता है, हमेशा जरूरी होता है किसको, प्रेसिडेंट को। अब प्रेसिडेंट्स को हमेशा जरूरी होता है, अगर लोकसभा डिजॉल्व हो जाएगा तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ही नहीं रहेगा। तो इसका मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी हमेशा रहना चाहिए क्योंकि प्रेसिडेंट को जरूरी है। इसीलिए भी हम लोग CARE TAKER GOVERNMENT बनाते हैं ताकि प्रेसिडेंट को हमेशा एड एंड एडवाइस करने के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर रहे। नहीं आया समझ में आपको? देखो CARE TAKER GOVERNMENT एक टेम्प्रोरी गवर्नमेंट होता है, ये तभी बनता है जब लोकसभा डिजॉल्व हो जाता है, मतलब जो रनिंग गवर्नमेंट है वो अपना कॉन्फिडेंस खो देता है लोकसभा में, तभी जाके CARE TAKER GOVERNMENT बनता है। CARE TAKER GOVERNMENT कौन बनवाता है? तो प्रेसिडेंट बनवाता है। किसको बनवाता है? जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर पार्टी हो, सबसे ज़्यादा मेन पार्टी हो, उसको बुला करके कहता है कि आप थोड़े दिन के लिए CARE TAKER GOVERNMENT बनाइए। अब CARE TAKER GOVERNMENT बनाने का मतलब होता है एक गवर्नमेंट फुल्ली जिस तरह का आज रनिंग गवर्नमेंट है उसी तरह का वो गवर्नमेंट का फॉर्मेशन होता है, उसमें भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं। अब रहा कि ये सब करने की जरूरत क्या थी, तो मैंने बताया ना, दो तीन रीजन आपको बताया। अगर देश में कोई प्रॉब्लम आ जाएगा तो उसके लिए गवर्नमेंट का जरूरत होगा ना, क्योंकि लोकसभा डिजॉल्व हो गया, रनिंग गवर्नमेंट गिर गया है, तो उसके लिए जरूरत होगा। इसीलिए साथ ही साथ मैंने बताया कि आर्टिकल 74 बोलता है कि प्रेसिडेंट को हमेशा एड एंड एडवाइस करने के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होना चाहिए। तो अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मतलब लोकसभा डिजॉल्व हो गया, अगर सरकार गिर गई तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नहीं रहेगा ना, इसीलिए CARE TAKER GOVERNMENT बनाने की जरूरत पड़ रही है, ताकि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो ना हमेशा प्रेसिडेंट को एड एडवाइस करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक जजमेंट में 1971 में बताया था कि जो ये CARE TAKER GOVERNMENT होते हैं ना वो हमारी ज़रूरत है, नेसेसिटी है, न कि हमारी चॉइस है। कि नहीं आया समझ? Supreme Court clarify in the 1971 that it is the government of necessity, not our choice. मतलब ये CARE TAKER GOVERNMENT जो होता है ना ये हमारी ज़रूरत है, न कि हमारी चॉइस है, क्योंकि ये हम लोग चूज करके नहीं भेज रहे हैं।
हम लोग इसको चुनाव के द्वारा नहीं भेज रहे हैं, ये CARE TAKER GOVERNMENT है, ये थोड़े दिन के लिए इसीलिए आया है ताकि हमारे नीड को, हमारी ज़रूरत को उस बीच में कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए, इसलिए आया है, ठीक है। अब रहा कि सर क्या ये जितना भी चीज़ आप बता रहे हैं क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है? तो नहीं भाई, ये कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं लिखा है। ये जो है ना, ये एक ट्रेडिशन है, कन्वेक्शन है, ठीक है, कन्वेंशन है, मतलब कि ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं बोला गया है कि एक CARE TAKER GOVERNMENT बनाओ। लेकिन ध्यान से अगर आप पढ़ोगे ना कॉन्स्टिट्यूशन को, तो कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 74 का जिक्र किया गया है, जिसमें लिखा गया है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हमेशा प्रेसिडेंट को एड एंड एडवाइस करने के लिए रहेगा। तो इनडायरेक्टली कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है, लेकिन डायरेक्टली कहीं भी CARE TAKER GOVERNMENT की चर्चा कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं की गई है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि CARE TAKER GOVERNMENT एक टेम्प्रोरी गवर्नमेंट होती है। जब रनिंग गवर्नमेंट गिर जाती है तब जाके CARE TAKER GOVERNMENT का फॉर्मेशन होता है। CARE TAKER GOVERNMENT को प्रेसिडेंट फॉर्मेशन करते हैं। क्यों फॉर्मेशन करते हैं? ताकि उस बीच में जब सरकार गिर जाती है ना, तब कोई एक सरकार ऐसा हो जो क्या करे, जो हमारे प्रॉब्लम्स को, अगर उस बीच में कोई प्रॉब्लम आता है तो उसको सॉल्व करे। साथ ही साथ प्रेसिडेंट को हमेशा एडवाइस करने के लिए, एड एंड एडवाइस करने के लिए एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का जरूरत होता है। इसीलिए हम लोग को एक टेम्प्रोरी गवर्नमेंट बनाने की जरूरत पड़ जाती है, ठीक है। इसके बारे में कॉन्स्टिट्यूशन कहीं भी जिक्र नहीं करता है, लेकिन ये एक ट्रेडिशन है। क्या है ये? एक ट्रेडिशन है कि CARE TAKER GOVERNMENT जो होता है, हाँ, रहेगा, ठीक है, CARE TAKER GOVERNMENT जो है बनेगा, क्योंकि ये एक ट्रेडिशन की तरह चलते आ रहा है। अब रहा कि सर ये CARE TAKER GOVERNMENT जो होते हैं, क्या उसके पास भी सब पावर वैसा होता है क्या, जैसा रनिंग गवर्नमेंट जिसको हम लोग चुनाव देकर भेज रहे हैं, क्या उसी के जैसा इसके पास सब पावर होता है? तो देखो प्रॉब्लम क्या है कि CARE TAKER GOVERNMENT जो है ना, अपना रूटीन वर्क, एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क जो होता है ना, वो करता है, लेकिन कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन नहीं लेता है। मतलब समझ रहे हो आप कि ये एक्चुअली जो है इसको हम लोग ने चुन करके तो भेजा नहीं है, ये एक टेम्प्रोरी गवर्नमेंट बना है, इसीलिए बना है क्योंकि हम लोग को ज़रूरत है। तो इसीलिए कहा जाता है कि CARE TAKER GOVERNMENT जो है ना, ये इंपॉर्टेंट डिसीजन नहीं लेगा, लेकिन जो ज़रूरत का डिसीजन है वो लेगा। लेकिन इंपॉर्टेंट डिसीजन का आने का मतलब क्या कि मानो कि किसी दूसरे विदेश से हमको कोई फॉरेन कंट्री से जो है हमको कोई ट्रेड ट्रेड करना है, उसको कुछ रुपया देना है, ठीक है, तो ये सब काम नहीं करेगा। जो इम्पोर्टेंट काम है वो नहीं करेगा, छोटा मोटा काम जो है जिस जिसके बिना हमारा देश नहीं चल सकता है वो सब काम करेगा, ठीक है। तो caretaker government carried out routine and administrative business, not the important decision, क्योंकि ये लोकसभा, अब रहा कि सर इंपॉर्टेंट काम क्यों नहीं करेगा? अरे भाई इसको हम लोग ने चूज करके नहीं भेजा है, इसके पास भी मेजोरिटी नहीं है लोकसभा में, लोकसभा में इसके पास भी मेजोरिटी मतलब 50% एमपी का सपोर्ट नहीं है इसके पास, इसीलिए इंपॉर्टेंट डिसीजन नहीं ले सकता है, ठीक है। CARE TAKER GOVERNMENT जो है ना, किसी जो नेक्स्ट गवर्नमेंट आने वाला है, जो मतलब चुनाव होने वाला, उसमें किसी पार्टी को फाइनेंशियली जो है ना सपोर्ट नहीं करेगा, किसी दूसरे कंट्री के साथ जो है ना ट्रीटी नहीं करेगा जिसमें रुपये पैसा का जिक्र हो, ठीक है, उस तरह का ट्रीटी नहीं करेगा। लेकिन अगर कोई ऐसा सिचुएशन आ जाए, जैसे इमरजेंसी का सिचुएशन आ जाए जिससे हमारे देश को खतरा हो, इस तरह में क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट डिसीजन भी ले सकता है कि नहीं आया समझ में।
मतलब इसीलिए इसे बोला जाता है CARE TAKER GOVERNMENT को रिस्ट्रिक्टिव मोड में रखा गया है। रिस्ट्रिक्टिव मोड मतलब समझ रहे हैं ना, उसको रोक करके रखा गया है। देखो तुमको सब कुछ तभी करना है जब तुम क्या होगे, जब हमारे देश में खतरा हो जाएगा, देश में बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा ना, तब तुम सभी डिसीजन ले सकते हो। लेकिन अगर नॉर्मल चल रहा है देश तो तुम केवल सिंपल सिंपल डिसीजन लो, ठीक है, बड़ा डिसीजन लेने की तुमको जरूरत नहीं है। जो जब आएगा चुन करके GOVERNMENT वो लेगा बड़ा डिसीजन। लेकिन अगर देश में कोई थ्रेट हो जाए, हमारे देश पे कोई खतरा हो जाए, हमारे देश पे मानो किसी ने अटैक कर दिया, तब तुम सभी डिसीजन ले सकते हो, इंपॉर्टेंट डिसीजन एवरीथिंग तुम ले सकते हो। तो CARE TAKER GOVERNMENT जो होते हैं वो रिस्ट्रिक्टिव मोड में रहते हैं, लेकिन अगर देश को खतरा हो, देश के इंटरेस्ट को खतरा हो, तब ये इंपॉर्टेंट डिसीजन भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये था CARE TAKER GOVERNMENT के बारे में। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे। इन शॉर्ट मैं आपको बता देता हूँ CARE TAKER GOVERNMENT. देखो CARE TAKER GOVERNMENT एक ऐसी GOVERNMENT होती है ना, जब रनिंग GOVERNMENT अपना लोकसभा में कॉन्फिडेंस खो देता है, लोकसभा में गिर जाता है उसका रनिंग GOVERNMENT. जैसे मानो कि आज एनडीए है, आज बीजेपी का शासन चल रहा है, अगर मानो बीजेपी ने अपना कॉन्फिडेंस लोकसभा में खो दिया, मतलब बीजेपी की सरकार गिर गई। अगर बीजेपी की सरकार गिर गई तो क्या लग रहा है आपको, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया तुरंत चुनाव कर देगा क्या? उसको करने में टाइम लगता है, कम से कम दो तीन महीना तो लग, लगता ही है उसको चुनाव करने में। तो ये जो दो तीन महीने का पीरियड है ना, उस दो तीन महीने के पीरियड में कौन सा GOVERNMENT है? अगर बीजेपी गिर गया तो कोई GOVERNMENT तो बचा ही नहीं ना। लेकिन आर्टिकल 74 तो बोलता है कि हमेशा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर प्रेसिडेंट का मतलब सपोर्ट करने के लिए रहना चाहिए। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, एक टेम्प्रोरी GOVERNMENT का फॉर्मेशन करते हैं। प्रेसिडेंट जी जो होते हैं वो क्या करते हैं, एक टेम्प्रोरी GOVERNMENT का फॉर्मेशन करते हैं। किसको बुला करके, जो भी मतलब पार्टी है ना, उसमें जो पॉपुलर पार्टी है, जिसके पास ज़्यादा कॉन्फिडेंस है लोकसभा में, उसको बुलाता है, कहता है कि आप टेम्प्रोरी GOVERNMENT बनाइए। जैसे एग्जांपल के लिए मैं बताता हूँ कि मानो बीजेपी के पास जो हमारा 543 लोकसभा का सीट होते हैं, उसमें 543 का जो हाफ होता है, हाफ सीट नहीं रहा बीजेपी के पास, लेकिन किसी ना किसी के पास तो हाफ सीट होगा ना। मतलब हाफ सीट चलो नहीं भी होगा तो हाफ सीट से थोड़ा कम किसी के पास तो होगा। मतलब अगर बीजेपी की सरकार गिर रही है तो इसका मतलब है कि बीजेपी के कुछ एमपी दूसरे पार्टी को सपोर्ट करना स्टार्ट कर दी है। तो जो पार्टी पॉपुलर रहेगा, प्रेसिडेंट को लगेगा कि नहीं ये पार्टी जो है ना चुनाव में भी जीत सकता है, ठीक है, पॉपुलर पार्टी बन के उभरेगा ये, तो उसको बुला के कहेगा कि आप कुछ दिन के लिए क्या कीजिए, CARE TAKER GOVERNMENT का फॉर्मेशन कीजिए, ठीक है, नहीं आया समझ। अभी देखो हम लोग देखते हैं दूसरा टाइप जो है वो है INTERIM GOVERNMENT. इसका नाम आप हमेशा सुने होंगे। हमारे देश का जब आज़ादी हो रहा था ना, जब हमारा देश इंडिपेंडेंट हुआ था ना, उस समय इसका नाम आप सुने होंगे INTERIM GOVERNMENT. तो देखो INTERIM GOVERNMENT क्या होते हैं, तो एक ऐसा GOVERNMENT ना जो ट्रांजिशनल फेज में GOVERNMENT का निर्माण होता। ट्रांजिशनल फेज का मतलब क्या हुआ कि देखो ट्रांजिशनल फेज मतलब क्या होता है, एक ट्रांजिशन का मतलब क्या होता है कि हम लोग एक जगह से दूसरे जगह, मतलब जब ट्रांसफर हो रहा, ट्रांजिशन हो रहा, मतलब एक फेज से निकल के दूसरे फेज में हम लोग जा रहे हैं ना, उसे हम लोग बोलते हैं ट्रांजिशनल फेज।
अब रहा सर क्या हमारे देश में कभी ऐसा फेज आया है? तो यस श्योरली, जब ब्रिटिश ने अपना सत्ता हम लोग को दिया था तो वो कैसा फेज था? ट्रांजिशनल फेज ही था ना, कि ब्रिटिश जो है अपना सब पावर जो है हमारे सरकार को दे, हमारे GOVERNMENT को दे रहा है। लेकिन क्या आपको लग रहा है कि हमारा सरकार जो था, हमारा जो भारत था, वो क्या सभी पावर को लेने के लिए तैयार था क्या? क्या उस तैयार में भी मतलब बहुत समय लगा हम लोग को तैयार होने? आपको पता होना चाहिए कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना था। हाँ, तो इसका मतलब क्या है कि हम लोग जब एक फेज से दूसरे फेज में जा रहे हैं ना, तो हमारे पास न ही कुछ है, कुछ सुविधा नहीं है हमारे पास, न कॉन्स्टिट्यूशन बनाए कैसे देश को चलाएंगे, कुछ हमारे पास नहीं है। इस फेज में क्या करता है, एक ऐसा GOVERNMENT का फॉर्मेशन कर देता है जो चुनाव होने तक, मतलब कि जब तक हम तैयार होंगे तब तक ये GOVERNMENT चलाएगा। मतलब समझ रहे हैं आप? इसका मतलब ये हुआ कि जब व्हेन मतलब कंट्री जो होता है ट्रांजिशन फेज में रहता है, जब एक फेज से निकल के दूसरे फेज में जा रहा होता है ना, तब हम लोग तैयार नहीं होते हैं उस पावर को लेने के लिए। तो हम लोग जब तक अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, जब तक हम लोग सब कुछ अपना देश को ठीक ठाक करेंगे ना, तब तक एक हम लोग को छोटा सा GOVERNMENT चाहिए जो हमारे देश को धीरे धीरे रन करता रहे। लेकिन जब फिर कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बन के तैयार हो जाएगा, तब कॉन्स्टिट्यूशन जो बोलेगा कि डेमोक्रेटिक वे से इलेक्शन के द्वारा चुनाव करा के GOVERNMENT को लाना है, तब लाएंगे। हमारे देश में ऐसा ही हुआ था ना कि जब अंग्रेज ने छोड़ा था देश को तो भारत को पावर दे दिया था, और आपने सुना होगा कि एक INTERIM GOVERNMENT बन गया था। INTERIM GOVERNMENT आप देखे होंगे कि INTERIM GOVERNMENT का बहुत सारा पोर्टफोलियो था कि ये प्राइम मिनिस्टर था, ये गृह मंत्री था, ये रेल मिनिस्ट्री था, ये, ये डिफेंस मिनिस्टर था। नहीं, उन्होंने एक INTERIM GOVERNMENT बना लिया और कहा कि अंग्रेज तुम हमको दे दो पावर क्योंकि हमने एक सरकार बना ली है। लेकिन क्या वो सरकार को हमने चूज किया था क्या? जनता ने चूज किया था कि नहीं? वो एक INTERIM GOVERNMENT था, वो केवल अंग्रेज के पावर को लेकर के थोड़ा दिन के लिए चलाया। और जैसे ही हमारा कॉन्स्टिट्यूशन 1950 में लागू हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन 1950 में बन गया, उसके तुरंत बाद चुनाव होते हैं और उस चुनाव के द्वारा जो GOVERNMENT बनता है ना, वो डेमोक्रेटिक GOVERNMENT होता है। वो GOVERNMENT जो है जिसको चुन चुन करके हम लोगों ने भेजा है। तो INTERIM GOVERNMENT का मतलब हुआ कि ये भी एक टेम्पोररी GOVERNMENT है। ये टेम्पोररी GOVERNMENT वैसा GOVERNMENT है जब ट्रांजिशनल फेज हो, उस तरह का GOVERNMENT है नेशन में। मतलब हमारा देश जो है आज़ादी, हमारे देश को आज़ादी मिला, आज़ादी के समय हम लोग के पास ये नहीं था सुविधा कि हम तुरंत इलेक्शन करा लेंगे। हमारे देश में तो कॉन्स्टिट्यूशन भी नहीं बना था, तुरंत GOVERNMENT बना लेंगे। इसीलिए हम लोग ने क्या किया, एक छोटा सा GOVERNMENT बना लिया और उस GOVERNMENT को बोला कि आप तब तक देश को चलाइए जब तक कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन जाता है। ठीक है, जब कॉन्स्टिट्यूशन बन गया तो उसके बाद हम लोगों ने फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराए और उस इलेक्शन के द्वारा जो GOVERNMENT आई, कांग्रेस GOVERNMENT आई, वो हुआ डेमोक्रेटिक वे से कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग वाला GOVERNMENT। ठीक है, तो INTERIM GOVERNMENT का मतलब समझ गए ना। अब रहा कि सर INTERIM GOVERNMENT जो होता है जब तक कि परमानेंट अरेंजमेंट ना हो जाए तब तक ये फुल फ्लेज में रहता है, मतलब इसके पास पूरे पावर रहता है जब तक परमानेंट अरेंजमेंट ना हो जाए कंट्री में। ठीक है, तो ये आप समझ गए होंगे कि INTERIM GOVERNMENT क्या होता है। हम लोग देखते हैं तीसरे type of government का। तो देखो इसमें क्या लिखा है कि MINORITY GOVERNMENT। तो कहोगे सर MINORITY GOVERNMENT क्या होता है? तो देखो it is the government that does not enjoy majority in parliament itself. इसका मतलब क्या हुआ? देखो सिंपल सा लॉजिक है कि एक ऐसा GOVERNMENT जो शासन में तो आ गई, जैसे मानो कि बीजेपी, बीजेपी जो है पावर में आई। अगर मानो कि बीजेपी के पास आज जो बीजेपी है इसके पास टोटल जो सीट है वो शायद 303 है, ठीक है। और कहोगे कि सर आपने अभी बताया कि 329 सीट है इसके पास लोकसभा में। अभी देखो 303 के अलावा जो सीट है ना, 26 सीट ऐसे हैं ना जो इसको दूसरे पार्टी ने सपोर्ट किया है। लेकिन मानो कि अगर इसी बीजेपी पार्टी को 50% जो लोकसभा का होता है ना उससे भी कम सीट रहता और दूसरे पार्टी ने मिल करके इसको शासन में लाता, तब जो GOVERNMENT होता है ना उसको हम लोग MINORITY GOVERNMENT, मतलब कि एक पार्टी अकेला मेजोरिटी नहीं प्रूफ कर रहा हो लोकसभा में, अकेला एक पार्टी को अगर मेजोरिटी लोकसभा में नहीं आता हो ना और तब भी वो GOVERNMENT चला रही हो तो वो MINORITY GOVERNMENT है। कभी भी अगर उसको दूसरा पार्टी ने सपोर्ट छीन लिया तो सरकार गिर जाएगी। समझ रहे हैं आप? मतलब एक ऐसा GOVERNMENT जो खुद, मतलब देखो हमारे देश में मल्टीपल पार्टी सिस्टम है, हमारे देश में बहुत सारी पार्टी है। अगर एक जो पार्टी रनिंग पार्टी हो, अगर उस रनिंग पार्टी में जो मेन पार्टी हो, उस मेन पार्टी के पास अगर 50% ऑफ द लोकसभा सीट नहीं हो तो क्या होगा? फिर भी वो रनिंग कैसे कर रहा है? तो इसीलिए कर रहा है क्योंकि दूसरे लोगों ने, दूसरे पार्टी ने उसे सपोर्ट किया है। अब देखो कि वो पार्टी जो बना, ये जो रनिंग GOVERNMENT बना ना, वो किसकी वजह से बन रहा है? दूसरे पार्टी की वजह से बन रहा है, क्योंकि जो मेन पार्टी है उसके पास भी 50% वोट नहीं, अकेला वो, अकेला वो GOVERNMENT नहीं बना सकता है। तो इस तरह के GOVERNMENT को हम लोग MINORITY GOVERNMENT बोलते हैं। मतलब MINORITY GOVERNMENT मतलब हुआ enjoy majority in parliament by itself, by one party. जो पार्टी मेन है उसके पार्टी के पास भी मेजोरिटी नहीं है, वो इसीलिए बन रहा है, सर्वाइव कर रहा है, क्योंकि support given by the one and more other political parties from outside, जिसको हम लोग कोलिजन GOVERNMENT भी बोलते हैं, कोलिजन GOVERNMENT भी बोलते हैं, क्योंकि ये बहुत सारे पार्टी मिलके बना। अब रहा सर इससे क्या होते हैं, देखो इससे बहुत कुछ होते हैं हमारे देश में। अभी देखो कि ये जो रनिंग GOVERNMENT रहेगा, जो MINORITY GOVERNMENT रहेगा ना, ये हमेशा डर डर के काम करेगा कि भाई किसी पार्टी ने मेरा सपोर्ट छीना कि तुरंत हमारा सरकार गिर जाएगा। आपको पता होना चाहिए दे, हमारे देश में बहुत बार हुआ है कि एक पार्टी ने छीना कि प्राइम मिनिस्टर गिर गया, प्राइम मिनिस्टर हट गए, मतलब पूरा लोकसभा भंग हो गया। तो मतलब एक ऐसा ये जो पार्टी का जो फॉर्मेशन होगा ना, ये पूरे सभी पार्टी ने मिलकर जो GOVERNMENT बनाया ना, वो एक MINORITY GOVERNMENT होगा। इसमें ने, इसमें से किसी पार्टी ने अपना सपोर्ट छीना कि तुरंत सरकार गिर जाती है, ठीक है।
और जो लास्ट है ना, इसको हम लोग बोलते हैं NATIONAL GOVERNMENT, ठीक है। अब ये GOVERNMENT का कुछ फ़ायदा भी है, कुछ नुकसान भी है। सुनने में तो बहुत ही अच्छा लगता है कि NATIONAL GOVERNMENT है सर। देखो, एक ऐसा GOVERNMENT, NATIONAL GOVERNMENT हम लोग किसको बोलते हैं, एक ऐसा GOVERNMENT ना जिसको इंडिया में जितनी भी पार्टी है ना, सभी पार्टी ने सपोर्ट कर दिया। जैसे मानो कि बीजेपी जो है वो राइट विंग पार्टी है। राइट विंग और लेफ्ट विंग आप समझते होंगे। राइट विंग बोलते हैं कि जो देश के हित में हमेशा बोलता रहे, वो और कुछ को सुनता ही नहीं हो, देश के विरुद्ध जो भी आवाज़ उठता हो उसको सबको बंद, उसे राइट विंग पार्टी बोलते हैं, जैसे कि बीजेपी है। और लेफ्ट विंग पार्टी उसको बोलते हैं जो सबको लेके चलता हो, मतलब सबको लेके चलना मतलब जैसे चाइना ने हमारा ज़मीन को हड़प लिया, अक्साई चीन हड़प लिया, फिर भी हम लोगों ने उसे छोड़ दिया, ठीक है। तो लेफ्ट विंग पार्टी जो होते हैं ना, वो मतलब सब कुछ को देखते हैं, वो भी बहुत अच्छे होते हैं, ऐसा नहीं है, बट वो जो है ना, मतलब वो देश के हित में उतना एग्रेसिव नहीं होते जितना राइट विंग होते हैं, समझ रहे हैं बात। तो नेशनल पार्टी उस पार्टी को बोलते हैं जिसको सभी पार्टी ने सपोर्ट दिया। अब ऐसा पॉसिबल है क्या हमारे देश में? आपको लगता है कभी कांग्रेस बीजेपी को सपोर्ट करेगा? तो आई थिंक नहीं पॉसिबल। हमारे देश में नेशनल पार्टी का संभावना कभी नहीं है और अभी होगा भी नहीं, ठीक है। लेकिन हाँ, आपको पता होना चाहिए कि नेशनल पार्टी का जो थॉट है ना, वो आते हैं हमारे देश में कभी-कभी, ठीक है। अभी देखो, आप समझ गए ना नेशनल पार्टी क्या होता है। नेशनल पार्टी का मतलब होता है, NATIONAL GOVERNMENT का मतलब होता है एक ऐसा GOVERNMENT जिसको सभी पार्टी ने सपोर्ट किया हो। तो कहोगे सर ऐसा पॉसिबल कभी नहीं होगा, कभी भी बीजेपी कांग्रेस को सपोर्ट नहीं करेगा, कांग्रेस बीजेपी को नहीं सपोर्ट करेगा। लेकिन मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँ, नहीं बता दो, इमरजेंसी के ड्यूरिंग जब देश में इमरजेंसी लगती है तब कांग्रेस भी क्या बीजेपी को सपोर्ट करती है कि नहीं करती है? क्योंकि हाँ सर, ऐसा तो देखे हैं कि जब इमरजेंसी के समय में जब कोई बिल पास होती है ना, तो वो देखते हैं कांग्रेस को भी सपोर्ट करता है उस बिल को। यस, NATIONAL GOVERNMENT का थॉट वहाँ से उजागर होता है कि during the emergency, during the crisis, crisis के दौरान देश में जब बहुत बड़ा प्रॉब्लम होना, उस क्राइसिस के दौरान सभी पार्टी एकजुट हो जाते हैं। तो जब सभी पार्टी एकजुट हो गए तो समझो ये NATIONAL GOVERNMENT है, सभी पार्टी एक बन गए तो समझो NATIONAL GOVERNMENT। रियलिटी में ये कॉन्सेप्ट हमारे देश में नहीं होगा, लेकिन during the crisis, during the emergency ये कॉन्सेप्ट आते हैं। अब इसका एक लॉस क्या है कि देखो, इस ये रहने से ना अपोजिशन नहीं रहेगा, क्योंकि सभी पार्टी जब एकजुट हो जाएंगे तो अपोजिशन में कोई नहीं रहेगा। अब अपोजिशन नहीं रहना भी डेमोक्रेटिक सिस्टम को भी करता है, क्योंकि डेमोक्रेसी को अगर कहा जाए कि स्ट्रांग बनाने के लिए, डेमोक्रेसी को मजबूत बनाने के लिए क्या चीज़ जरूरी है, तो आप बोलते हैं कि सर डेमोक्रेसी को मजबूत बनाना है तो अपोजिशन को रखो, एक कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन को रखो, एक कंस्ट्रक्टिव मीडिया को रखो, रिस्पॉन्सिबल सिटीजन को रखो। जब अपोजिशन ही रहेगा तो डेमोक्रेटिक वे जो है, हम डेमोक्रेसी जो है वो वीक हो जाता है। तो इसका लॉस ये है, ठीक है। अभी देखो, ये सभी टॉपिक जो है ना, हमेशा ये क्वेश्चन सब पूछे जाते हैं, ठीक है। एज ए एमसीक्यू क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और इंटरव्यू में तो गारंटी ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thank you everyone.